Hello guys, welcome back to the Trader's Compass. तो आज है sensex की एक्सपायरी और आप लोग देख सकते हैं मैंने sensex five minute time frame का चार्ट यहाँ पर ओपन कर रखा है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर थोड़ा बहुत टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो सपोर्ट ड्रॉ कर लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और मुझे लगता है कि आपको भी दिख रहा होगा साफ-साफ कि जो एसएल हैं वो नीचे ज़्यादा यहाँ पर लग रहे हैं मुझे। तो फिलहाल हम लोग थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं। आप लोग देखिए यहाँ पर एक रजिस्टेंस ये है जहाँ पर मार्केट बार बार टच कर रहा है और यहाँ पर ऐसे जोन में खड़ा है मार्केट, अभी ऐसे जोन में है कि मार्केट में एसएल ऊपर भी हैं और नीचे भी हैं। तो अब हमें डिसाइड करना होगा कि कहाँ जाएगा। देखिए जो मैक्सिमम एसएल लग रहे हैं वो मेरे को नीचे लग रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एसएल हो सकते हैं। और इस बीच में ये रेंज है जो यहाँ मार्केट बार बार कंसोलिडेट कर रहा है, आप लोग देख सकते हैं। ये सपोर्ट है, ये दूसरा सपोर्ट है, इनके नीचे एसएल हो सकते हैं। और यहाँ पर ये रजिस्टेंस भी है, तो बार बार इस रेजिस्टेंस को टच कर रहा है। जो मेन रेंज है वो यही है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर मार्केट, यहाँ पर sensex बार बार टच कर रहा है। तो अब हमें फाइंड करना है कि मार्केट कौन सा एसएल पहले लेगा, या वो डाउन साइड में जाएगा या फिर अप साइड में जाएगा। तो इसे डिसाइड करना हमारे लिए बहुत ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि एसएल तो दोनों साइड हैं, आप लोग देख सकते हैं इस रेंज में है मार्केट। और अब हमें डिसाइड करना होगा कि पहले मार्केट ऊपर के एसएल लेगा या नीचे के एसएल लेगा। आप लोग देखिए यहाँ पर मैक्सिमम एसएल क्योंकि मुझे लगता है कि नीचे की साइड है, तो इसीलिए मैं, मैं यहाँ पर नीचे की साइड प्रीफर करूँगा। आप लोग देखिए मेरा जो सिनेरियो है, मेरा जो प्लान है वो ये होगा कि यहाँ से एक ब्रेकआउट आए और जैसे ही लोग सी में बैठें, जैसे ही लोग कॉल बनाएं, यहाँ ये यहाँ पर टारगेट हो सकता है लोगों का। और जैसे ही ब्रेकआउट आएगा सारे लोग सी बनाएंगे और यहाँ पर वो ट्रैप हो सकता है, क्योंकि मैक्सिमम एसएल नीचे हैं तो मार्केट नीचे आएगा। तो इसीलिए मैं यहाँ पर पुट बना के बैठूंगा, लेकिन मुझे एक ब्रेकआउट कैंडल चाहिए। जैसे ही एक ब्रेकआउट कैंडल आती है मैं यहाँ पर पुट बना के बैठ जाऊँगा। तो इसीलिए मैं ब्रेकआउट कैंडल का वेट करूँगा और जैसे ही ब्रेकआउट आएगा मैं यहाँ पर पुट साइड की एंट्री बना लूँगा। तो देखते हैं कि वो ब्रेकआउट कब आता है। हो सकता है कि हम लोग पहले ही एंट्री बना लें, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर मार्केट बिहेवियर पे डिपेंड करने वाली हैं। आप लोग देख सकते हैं ये हमारे दो टारगेट हैं। तो चलिए यहाँ पर अभी तो मार्केट चल रहा है, हम लोग तब तक प्रीमियम चेक कर लेते हैं। तिहत्तर हज़ार नौ सौ का प्रीमियम मैं यहाँ पर ओपन करूँगा। आप लोग देख सकते हैं ट्वेंटी थ्री पर अभी ये चल रहा है। तो यहाँ पर देखिए ओके वॉलेटिलिटी तो थोड़ी ज़्यादा आप लोग देख सकते हैं नाइनटीन से कब का वो थर्टी वन पर निकल चुका है। और ये स्पॉट चार्ट, तो अभी तो मार्केट नीचे आने की सोच रहा है। अगर टारगेट दे देता है तो हमें फिर वापस जाना होगा फिर, क्योंकि यहाँ पर टाइम भी अब बहुत कम है। तो इसीलिए अगर यहाँ पर पहले ही कैंडल नीचे आती है तो मैं यहाँ पर क्लोज़ कर दूंगा। तो देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पूरी कैंडल रिवर्स हो चुकी है और शायद ये कैंडल अब ब्रेकआउट दे और उसके बाद मैं यहाँ पर पुट एंट्री बना लूँगा। तो अभी तो चल ही रही है। तो आप लोग देखिए यहाँ पर इस कैंडल ने किस तरीके से दोनों साइड के एसएल लिए हैं, कॉल में भी लिए होंगे और पुट में भी लिए होंगे। तो अभी हम लोग वेट करेंगे और अगर कुछ सिनेरियो बनता है पहले ही तो हम लोग पहले ही यहाँ पर पुट पोजीशन बनाने का प्लान करेंगे। तो शायद ये कैंडल हमें ब्रेकआउट दे दे।
तो अभी ये नीचे आ रही रिवर्स हो रही, मुझे लगता है कि इसमें ही हमें लेना चाहिए पुट को। तो चलिए मैं यहाँ पर जल्दी से प्रीमियम का चार्ट ओपन कर लेता हूँ और इसी कैंडल पर मैं यहाँ पर पुट ले रहा हूँ। तो अभी टाइम हो रहा है दो बजकर पचास मिनट और ये कैंडल जिस पर मैं अभी पुट लेने वाला हूँ ये दो बजकर पचास मिनट वाली कैंडल यहाँ पर होने वाली है। तो चलिए इस तरीके से यहाँ पर प्रीमियम चल रहा है तो मैं यहाँ एंट्री बना लेता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं मेरी जो एंट्री हुई है वो 31.50 के अराउंड हुई है और यहाँ पर टारगेट मैं अभी देखता हूँ कि कितना मैं ले सकता हूँ, 50 पॉइंट एटलीस्ट मुझे चाहिए। और यहाँ पर एसएल मेरा ज़्यादा नहीं होगा, 10 पॉइंट का एसएल मैं मात्र यहाँ पर प्लेस करने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं 10 पॉइंट का एसएल मैंने प्लेस कर लिया है और टारगेट यहाँ पर मुझे लगता है अगर 50 के अराउंड हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि sensex हमारी ही डायरेक्शन में चल रहा है और 31 का प्रीमियम अभी 35, 36 के अराउंड चल रहा है। तो यहाँ पर एक मूव आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो मेरे को लगती है कि हाँ पहले पुट आ सकता है। आप लोग यहाँ पर टारगेट देख सकते हैं, first target and second target दोनों मैंने प्लेस कर रखे हैं और दोनों के नीचे यहाँ पर एसएल हो सकते हैं। ये प्रोबेबिलिटी है मेरी कि हाँ इस इनके नीचे एसएल हो सकते हैं और पहले जो मार्केट जिन एसएल को हंट करने जाएगा, ऐसा नहीं है कि एसएल ऊपर नहीं है, लेकिन नीचे ऊपर से ज़्यादा एसएल हैं। तो मेरी जो साइकोलॉजी कहती है और जो प्रोबेबिलिटी है वो ये है कि मार्केट पहले नीचे के एसएल हंट करेगा और उसके बाद अप मूव करेगा। तो देखते हैं कि अगर देखिए यहाँ पर अगर एसएल होता है इस कैंडल पर, हो सकता है कि मार्केट पहले ब्रेकआउट दे और फिर नीचे आए, जो मेरा पहले का सिनेरियो था जो मैंने आपको बताया। तो अगर आप लोग देखिए यहाँ पर अच्छा खासा मूव आ चुका है, आप लोग देखिए, लेकिन अभी नीचे आ रहा है, देखिए कितने सडन मूव आ रहा है। तो यहाँ पर हम लोग वेट करेंगे, पूरा वेट करेंगे, ठीक है, हो, क्योंकि अभी टारगेट काफ़ी है नीचे। अभी फर्स्ट टारगेट हिट हुआ है, सेकंड टारगेट अभी आ सकता है, 31 पॉइंट के अराउंड का हाई लगा रखा है इस प्रीमियम ने। तो थोड़ा सा वेट करेंगे हम लोग। वापस तो ये बहुत नीचे आ चुका है, आप लोग देख सकते हैं 17 18 पर, लेकिन थोड़ा सा वेट करेंगे हम लोग, क्योंकि अभी देखो टाइम बहुत कम रह चुका है और मार्केट को अगर गिरना है तो फिर यहीं से शुरू हो जाएगा गिरना, तो इसीलिए थोड़ा सा वेट मैं करने वाला हूँ। तो आप लोग देखिए यहाँ पर वापसी करी है और ऊपर जा रहा है मार्केट थर्टी, थर्टी वन पॉइंट के अराउंड हमें अभी मिल रहा है। ओहो, ये फिर से नीचे आ गया। चलिए कोई बात नहीं, थोड़ा सा वेट करेंगे हम लोग और अगर यहाँ पर रिवर्स होता है तो फिर से हम लोग यहाँ पर पुट बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए आप लोग पूरी रिवर्स हो चुकी है ये कैंडल, थोड़ा सा वेट करेंगे हम लोग। देखिए किस तरीके से ट्रैप इस कैंडल ने किया है सबको और यहाँ पर एसएल हिट हो चुका है मेरा। आप लोग देखिए यहाँ पर 10 पॉइंट का मेरा एसएल हिट हो चुका है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर 37 पॉइंट इस प्रीमियम ने मुझे दिए थे, लेकिन उसके बाद भी मैंने यहाँ पर एसएल को कॉस्ट टू कॉस्ट नहीं रखा या फिर जल्दी से यहाँ पर हटाया नहीं अपनी पोजीशन को। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर थोड़ी सी गलती, थोड़ी सी मिस्टेक भी आपको यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग अच्छा खासा लॉस करवा सकती है। देखिए अभी भी प्रोबेबिलिटी मेरी वही कि पुट आएगा, इसलिए मैं एक और एंट्री बना रहा हूँ और आप लोग देख सकते हैं ये एंट्री मेरी 31.60 के अराउंड हुई है।
तो चलिए यहाँ पर फिर से वही टारगेट मेरा होने वाला है 50 पॉइंट का, और एसएल वही मैं 11 पॉइंट का यहाँ पर लेने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर 11 पॉइंट का एसएल मैंने प्लेस कर लिया है और अभी मार्केट तो देखिए नीचे ही आ रहा है, तो यहाँ पर दिक्कत हो सकती है हमको, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। देखिए अब यहाँ पर टाइम भी होने वाला है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तीन बज के पंद्रह मिनट की कैंडल पर मैंने एंट्री ली है। तो अगर यहाँ पर मूव आता है तो हम लोग सिर्फ पाँच मिनट की ये कैंडल लेंगे, फिर हमें जितना भी मिलेगा हम लोग फिर एग्जिट करेंगे। तो आपने यहाँ पर देखा कि अगर हम लोग अपने रूल्स को स्ट्रिक्टली फॉलो नहीं करेंगे और हम यहाँ पर डिसिप्लिन को फॉलो नहीं करेंगे तो इतना बड़ा लॉस हमें हो सकता है। आप लोग देखिए यहाँ पर ये एसएल भी हिट हो चुका है मेरा, और यहाँ पर अब मैं क्लोज़ कर रहा हूँ। वैसे भी मार्केट क्लोज़ होने वाला है, यहाँ पर तीन बज के बीस मिनट होने वाले हैं। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कि थोड़ी सी गलती, थोड़ी सी हम लोगों ने डिसिप्लिन को यहाँ पर फॉलो नहीं किया, अपने रूल्स को फॉलो नहीं किया। यहाँ पर मुझे हाफ क्वांटिटी एग्जिट करनी चाहिए थी, तो इस तरीके के नुकसान हमें हो सकते हैं। तो चलिए आज मैं यहाँ पर लॉस बुक करके घर जाने वाला हूँ। तो आई होप आप लोगों को इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा।